हैलो श्रोंट देखिएए आज मैं आपको निकाल वह बताने वाला हएं ऊक्षिकर् मेरा क्या है ?! मेरा F E NO के साथ क्या बना रहा है कि मेरा compound बना रहा है जो compound बना रहा है वो कैसा है complex या निकि थोड़ा जटे लिया नहीं मजबूत है ठीक है तो मैं NO की oxycard संख्या कितनी होती है plus 1 ठीक है तो अब हमें पता है कि NO की oxycard संख्या plus 1 हो गई फिर उसके बाद है इसमें SO4 दिया गया है तो उन्होंने बोला है SO4 की oxycard संख्या का मान इसके आवेस के बराबर होगा यानि कि SO4 पर जतना मेरा चार्ज होगा उतना ही उसकी क्या होगी oxycard संख्या यहां पे कितना है two negative ठीक है तो उसी प्रकार सबसे पहले मुझे F E की निकालनी है इस मैं ठीक जिसकी निका यहां प्लस का दो ले लिया ठीक है और n o की फ्लस की बन था बो थी पर हम क्या करते हैं यहां इनके बीच में क्या प्लस का साइन जैसे F E का x है बीच में प्लस का साइन एक एक elements के बादर जाएगा तो अब यह डिजिट का होँग में एक फॉल जाएंगे ना अभी इधर है एक्वल गे एक्वल की उदर पहुंचे तो क्या दो प्लस का हो गया और बन माइनस का हो गया तो कितना निकल गया आई F E की, प्लस की बन, ठीक है, देखो अब यहां पर मैंने लिया है, N O C L O 4, इसकी मुझे क्या है, ऑक्सिकर्ड संख्या है, इसमें पूछी गई है, N की, ठीक, जिसके नीचे अंडरलाइन है, अब मैं पता है कि C L O 4 की होती है, ऑक्सिकर्ड संख्या माइनस बन रखने पर, ठी में 0, तो, प्लस माइनस, माइनस का 2, प्लस माइनस, माइनस का 1, यह एकक्वल की, उधर जाएंगे, तो सभी प्लस के हो जाएंगे, और इनको एड़ कर देंगे, तो प्लस का 3, तो यहां की कितनी निकल गया है, प्लस का 3, तो देखे, यहां, जो मैंने question लिए और लिखे ल नीचे underline है उनकी मुझे oxidation number find करनी है ठीक है तो उसी पिरकार से हमें सबसे पहला दिया है NH4 और इस पर हमें साथ साथ में क्या दिखाया है आवेस यानि की charge भी दिया गया है मुझे तो यहां पहले मैं बात करता हूं सबसे पहले NH4 को solve करने वाला हूं तो जिसमें क्या है पढ़िए आक्सिगर संख्या हमेशा कितनी होती है प्लस की वन होती है ठीक है उसके बाद इन्होंने दिया है NH4 आएन है मेरा इक पूरा NH4 आएन पर उपस्तित आवेस कितना है प्लस बन मतलब चार्ज ठीक ही तो प्लस लगा है अब हम निकालेंगे तो एन H4 प्लस सबसे पहले N की निकाल ली है तो X लिखेंगे प्लस H की कितनी होती है प्लस का 1 और इंटू 4 अब हमेशा याद रखना जितना आवेस हो वो हमेशा कहां लिखेंगे एक वल में क्योंकि उनमें हम देखो जो पहले कराए थे एक वल में 0 ले रहे थे क्योंकि उन पर ह प्लस का बन अब X प्लस और 4 बन या 4 प्लस का 4 एक्वल प्लस बन अब यह 4 उदर ले जाओ X है अब यह 4 में रहे एक उदर जाएगा तो X एक्वल माइनस का 4 और प्लस का 1 तो माइनस की संख्या बढ़ी है और प्लस का बन छोटा है तो X एक्वल माइनस का 3 आएगा ठीक है यह हमारी oxidation number निकल लिगा है N का minus का 3 देखिए यहां क्या है आपका P का निकालना है ठीक है तो हमने P का माना X ठीक प्लस O की कितनी होती है minus की 2 होती है into 4 इस पर देखिए जो आवेज जो आपका charge कितना है minus का 3 तो equal में लेंगे minus का 3 ठीक है अब X X plus minus minus का 2 into 4 equal minus 3 X 4 उजा 8 minus का 8 equal minus का 3 8 उदर जाएगा equal के तो किसका हो जाएगा plus का 8 और minus का 3 plus का बड़ा है minus का छोटा 8 में से 3 जाएगा तो equal plus का 5 बचेगा ओके यह आगे निकल गए और यह लोग आप लोग हमबर में करके लाना ठीक है